श्री महालक्ष्मी नमः। दोस्तों, vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको dhan prapti के बहुत ही अच्छे उपाय बताने वाला हूँ। dhan prapti के ये उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली। अगर आप इन उपायों को करते हैं तो आपके घर में सुख और समृद्धि आएगी। vastu Shastra के अनुसार घर के हर एक हिस्से में कोई ना कोई ऊर्जा होती है जिसका प्रभाव घर के लोगों पर पड़ता है। vastu Shastra में घर में सुख संपत्ति और खुशहाली लाने के कई उपाय बताए गए हैं। अगर आप आर्थिक तंगी से परेशान हैं या फिर आपके ऊपर भारी कर्ज चढ़ रहा है तो आप वास्तु के कुछ आसान से उपाय अपना सकते हैं। दोस्तों, घर में अगर वास्तु दोष ना हो तो हमारे घर में सुख और समृद्धि आती है। अगर वास्तु दोष है तो घर में कई प्रकार की मुसीबतें आ जाती हैं। कोई ना कोई बीमार रहता है, पैसा आता है पानी की तरह चला जाता है, घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, कलेश होता है। तो आज हम आपको जो उपाय बताने वाले हैं, ये उपाय अगर आप आजमाते हैं तो अवश्य माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर होगी और घर में सुख और समृद्धि का वास होगा। vastu Shastra में मनी प्लांट के साथ क्रासुला प्लांट को भी बहुत शुभ माना गया है। माना जाता है कि ये दोनों पौधे धन को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। इन्हें कुबेराशि प्लांट भी कहा जाता है। इन्हें लगाने से घर में धन आगमन के मार्ग खुल जाते हैं। नंबर दो, झाड़ू का घर में विशेष महत्व होता है। झाड़ू को कभी भी खुले में ना पटकें और जब भी हो जाए हफ्ते में, पंद्रह दिन में झाड़ू पर टीका जरूर लगाना चाहिए। शुक्रवार के दिन एक झाड़ू मंदिर में दान करके जरूर आनी चाहिए। यह बेहद ही शुभ माना जाता है dhan prapti के लिए। घर की उत्तर दिशा को कुबेर की दिशा माना जाता है। वास्तु के अनुसार घर की अलमारी को दक्षिण की दीवार से सटा करके ऐसे रखें जिससे उसका द्वार उत्तर की ओर खुले। इससे घर में कुबेर देव के साथ माता लक्ष्मी का भी आगमन होता है। घर की जो अलमारी होती है उसका विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप पैसा वगैरह निकालें या पैसा वगैरह रखें तो उसका जो मुख है वह उत्तर की तरफ या पूरब की तरफ खुलना चाहिए। उत्तर की तरफ खुले तो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि ये कुबेर की दशा है और माता लक्ष्मी का आगमन होता है। दीपदान आपको घर के मेन दरवाजे पर तुलसी माता के सामने, माता लक्ष्मी और कुबेर जी के सामने, भगवान शिव और माता पार्वती के सामने दीपदान जरूर करना चाहिए। एक अखंडित भोजपत्र पर लाल चंदन को पानी में घोल लें और उसको इंक जैसा इस्तेमाल करते हुए मोर पंख से श्री लिखें। एक भोजपत्र आपको ले लेना है और साथ ही एक स्याही बना करके तैयार कर लेनी है लाल चंदन की। उसमें आप पीला चंदन भी थोड़ा सा मिक्स कर सकते हैं और मोर पंख ले लें और मोर पंख से आपको उस भोजपत्र पर श्री लिखना है। आप पीछे श्री महालक्ष्मी नमा भी लिख सकते हैं और श्री लिखें। अब एक पीली कौड़ी लें और उस पर अच्छी तरह से हल्दी लगा दें। अब इस भोजपत्र के ऊपर रख दें। एक कमल गट्टा, एक गोमती चक्र रखें।
और इस भोजपत्र को आप माता लक्ष्मी के सामने रख दें। श्री महालक्ष्मी नमः एक सौ आठ बार आपको पढ़ना है। उसके बाद भोजपत्र को फोल्ड करके पीले कपड़े में बांध के उसी सामान के साथ में तिजोरी में रख देना। घर की तिजोरी में आप पैसा वगैरह रखते हैं। दोस्तों, जीवन में कभी भी आपको धन की कमी महसूस नहीं होगी। घर के दरवाजे पर लाल रिबन बांधें। घर के मेन दरवाजे पर लाल रिबन से बंधे सिक्के लटका दें। इससे घर में धन और समृद्धि आती है। अपने पर्स में सिक्के और नोटों को अलग अलग रखें। वास्तु के अनुसार पर्स में रुपए कभी भी मोड़कर नहीं रखने चाहिए। अगर आप जेब में पैसे रखते हैं, पर्स वॉलेट रखते हैं, तो वॉलेट में मोड़ कर के पैसे कभी ना रखें, सीधे रखें। और फिर आपको सिक्के और पैसे अलग अलग रखने चाहिए। साथ ही पर्स में एक पीली कौड़ी, माता लक्ष्मी के सामने चढ़ी हुई एक पीली कौड़ी हमेशा अपने पर्स में रखनी चाहिए। पर्स में 21 अखंडित चावल के दाने को बांधकर रखें। पर्स को हमेशा बाई जेब में रखना चाहिए, इससे धन लाभ के योग बनते हैं। पर्स में तांबे और चांदी की चीज़ें रखने से लाभ मिलता है। अपने पर्स में एक चांदी का सिक्का जरूर रखें जिससे माता लक्ष्मी की आकृति बनी हुई हो। एक सिक्का ले लें आप, जिसमें माता लक्ष्मी की और भगवान गणेश जी की मूर्ति बनी हुई होती है, और अच्छी तरह से सिद्ध कर लें उसे माता लक्ष्मी के सामने रख कर के श्री महालक्ष्मी नमः, श्री महालक्ष्मी नमः, और उसके बाद में उसे आप अपने पर्स में रखिए। कभी भी धन की कमी आपको महसूस नहीं होगी। साथ ही माता लक्ष्मी के सामने चावल चढ़ाएं पीली कौड़ी के साथ में, और माता लक्ष्मी के मंत्र का जाप करके 21 चावल के दाने एक पीली कौड़ी के साथ में एक लाल कपड़े में बांध के छोटी सी पोटली बनेगी और इसे अपने पर्स में रखिए हमेशा, सिक्का ना रख सके तो। कभी भी जीवन में पर्स आपका खाली नहीं रहेगा और भरपूर धन की प्राप्ति होगी, अर्निंग बढ़ेगी, इनकम बढ़ेगी आपकी। वास्तु के अनुसार घर की दहलीज टूटी फूटी या खंडित नहीं होनी चाहिए। घर का जो दहलीज है, जहाँ से आप घर में प्रवेश करते हैं, उसका कोई भी कोना टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान देना है। इससे घर में धन की वर्षा होती है अगर दहलीज सही हो। और प्रतिदिन थोड़ा सा जल दहलीज पर जरूर डालना चाहिए। घर के किचन में स्वास्थ्य चिन्ह बनाना चाहिए। घर के जो चावल का डिब्बा है उसका विशेष रूप से ध्यान रखें। कभी भी चावल का डिब्बा खाली नहीं होना चाहिए। कभी भी चावल का डिब्बा आपका खाली नहीं होना चाहिए। उसमें आप थोड़े से चावल माता लक्ष्मी के सामने से उठा करके एक पीले कपड़े में एक रुपये का सिक्का और चावल आपको चावल के डिब्बे में हमेशा डाल के रखने चाहिए। और किचन के अंदर आपको एक मिट्टी का बर्तन जरूर रखना चाहिए। रखें। किचन के अंदर आपको एक मिट्टी का बर्तन हमेशा रखना चाहिए, उसमें जल भर के रखें।
वास्तु के अनुसार घर की दहलीज टूटी या फूटी खंडित नहीं होनी चाहिए। बेहतरीन तरीके से बनी दहलीज से वास्तु दोष बनता है। घर की दहलीज बहुत ही मजबूत और सुंदर होनी चाहिए। रोज शाम को दहलीज की पूजा करने से घर में माता लक्ष्मी का आगमन शुरू हो जाता है। घर में भरपूर धन आता है, कभी भी धन की कमी नहीं रहती। तो इन चीज़ों का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। माता लक्ष्मी की विशेष रूप से आपको ऊपर कृपा रहेगी। तो दोस्तों, बहुत सारे उपाय मैंने आपको बताए हैं। ये उपाय बेहद ही चमत्कारी हैं और प्रभावशाली हैं। अगर आप इन उपायों को करते हैं तो माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर होगी। घर में सुख और समृद्धि का वास होगा और जीवन में आपके में कभी भी कोई परेशानी नहीं आएगी। तो आपको ये उपाय शुरू कर देने हैं। ये उपाय बेहद ही चमत्कारी हैं, प्रभावशाली हैं। धीरे धीरे घर में धन आना शुरू हो जाएगा और घर में जो भी परेशानी आपके में आ रही है, दिक्कतें आ रही हैं, वह सारी परेशानी और दिक्कतें दूर हो जाएंगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में श्री महालक्ष्मी नमः जरूर लिखें और साथ ही एक चाबी आपको घर में माता लक्ष्मी के सामने जरूर रखनी चाहिए। घर की कुंजी बोलते हैं, जिससे घर में भरपूर धन आता है। घर के अंदर पुराने सिक्के जरूर रखें जिसमें माता की फ़ोटो बनी हो, माता लक्ष्मी और गणेश जी की फ़ोटो बनी हो। ये चीज़ें घर में ज़रूर रखनी चाहिए, बेहद ही शुभ मानी जाती हैं। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में श्री महालक्ष्मी नमः जरूर लिखें। माता लक्ष्मी आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। जीवन में सुख और समृद्धि हमेशा बनी रहेगी। श्री महालक्ष्मी नमः।